अमिजी एक सवाल और इस चुनाओं के पहले दो सीएम जो है अरेस्ट हुए हैं केद्रिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री हैं एमन सोरेंजी भी अंदर हैं तो आज सुप्रीम कोट ने इडी से टाइमिंग ऑफ अरेस्ट पर क्वेश्टन उठाया है तो इसको आप कैसे देखते हैं नहीं दिखें इडी सुप्रीम कोट के सामने एक्स्प्लें करेगी मगर मैं बताना चाहता हूँ यह बहुत समन के बाद हाजर नहीं हुए पहले समन में अगर आये होते तो चुन करने की साजेश है देखो भाईया तिहाड जैल दिल्ली सरकार के अंतरगत आता है जिसके मुख्यमंत्री केजरिवाल जी है तो क्या उनको मारने की साजेश वो स्वयम कर रहे हैं वो कहते हैं कि वो डीजी प्रिजन जो है वो दिल्ली पुलिस को शायद रिपोर्ट करता है जरा भी नहीं प्रिजन सीधा दिल्ली सरकार को रिपोर्ट करता है तो इसमें आपका कोई वो को सवाल ही नहीं पैदा होता है इवीम पर सुप्रीम कोट का फैसला आया ओपोजिशन इवीम के बारे में बहुत सालों से बात कर रही है हर बार नारा लगाती है कि बीजेपी स नेशन वन इलेक्षन की बात कर रहे हैं यह लोग इवीम की बात कर रहे है अगर हम इवीम के कारण जीतते हैं तो तिलंगाना में क्यूं हरे तमिलनाड में क्यूं हरे केरल में सालों से क्यूं हर रहे है हिमाचल में क्यूं हरे बंगाल में क्यूं हरे या तो राहूल गांदी ने सपस्ट करना चाहिए कि इवीम से आये नतिजों में हम जित्ते हैं तो भी सपत नहीं लेंगे जित्ते हैं तो नए कपड़े पेंड कर स जब आप जितते हो तब E.M. सही है, जब हारते हो तो E.M. नका रहा है, क्या देश की जनता इसको समधती है, मगर मुझे तो आश्चरे हो रहा है, इतनी बड़ी पार्टी अपने नेता के एडवाइजर क्यों नहीं बदलती है, मैं दूर से देखता हूं, मुझे आश्चरे होता है, खेर छोड़िये, उनकी पार्टी का सवाल है, वन नेशन, वन इलेक्शन हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है, और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करेंगे। अमें जी थोड़ा हटते हैं, कुछ अंतराश्री मुद्दो पर भी बात करते हैं, वाशिंग्टन पोस्ट पर एक आर्टिकल आया है, उसमें जो है, उन्होंने कहा है कि RAW, जो हमारी इंटेलिजेंस एजिंसी RAW, प्लॉट कर रही थी कुछ टर्रिस को यूएस में मारने का, वहाँ पर और उन्होंने का यह जो है, यह डाक साइड ओफ मोदी सरकार है, इसका पहले कैनेडा में भी आपको पता है, इस प्रकार के रिपोर्ट के आधार पर इतनी गंभीरता से मीडिया के रिपोर्ट के आधार पर नहीं सूरना चाहिए, अगर कोई कॉन्क्रीट पर यह बात हुई थी, कि जो है, ऐसे आरोप मीडिया में लगने से मैं नहीं मनता, कोई गंभीर सवाल खड़े होती है, इसी से जड़ा हुआ एक और रिपोर्ट आई थी, वो गार्डियन पब्लिकेशन में थी, उसमें था कि पाकिस्तान में 20 टेरोरिस्स को जो है, इंडि दूनने का सवाल है, परन्तु मैं एतना निश्चित रूप से मानता हूँ, कि ए तो एक्सपोस होई गया, कि पाकिस्तान की स्वाई पर भारत में अतंग फिलाने वाले लोग थे, प्रधान मंत्री जी भी कह रहे हैं, आपके काफी वरिष्ट नेता भी कह रहे हैं, कि अब ये भारत वो भारत नहीं रहा, जो कि ख़ड़ा होके साइट से तमाशा देखेगा, ये भारत वो है जो घर में घुस कर मारता है, इस पर आपका क्या बचाएं? इसमें ये इलेक्षन के समय में ये जो बार-बार तीन-चार पिछले तीन-चार महनों में आता है, इसमें कोई आप साजिस देखते हैं, या साजिस बाजिस छोड़ दीजे, मैं बड़े गवराव और विश्वास के साथ कह रहा हूं, हमारा लोक तंत्र, हमारी लोक तंत्र पध्धती और हमारा चुना हो, तीनों दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रांस्परेंट है, सबसे ज्यादा विश्वस्ति है, अभी जी कश्मीर पर एक सवाल, क्या कश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाओ लड़ेगी, आपने कहा है कि आप आप वहां पर आवाम का दि सबसे लड़ते ही रहे, कॉंग्रेस एक बात और कह रही है, कह रही है कि ये इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है, कह रही है कि मुकेश दलाल निर्विरोध जो है चुन लिए गए सूरत से, अभी इन दौर में भी ऐसा हुआ है, देखे इस देश में 37 लोग निर्वि कॉंग्रेस के चुने गए, तब तो कॉंग्रेस ने ऐसा नहीं कहा, हर पार्टी ने अपने अच्छे कारेकरता को टिकेट देना चाहिए, अब कॉंग्रेस पार्टी जबरजस्ती इनके कारेकरताओं को टिकेट देती है, कारेकरता हार देखकर मैदान से भाग जाता है, इस पुष्टिन टूडो एक भारत विरोधी सभा अटेंड कर रहे थे जहां खालिस्तान के नारे लगे प्रो खालिस्तान नारे लगे वहां पे प्रधान मंत्री और कुछ कैबनेट मिनिस्टर्स के जो है पोस्टर लगे जिसको कि कहा यह वॉंटेड हैं इसको आप कैसे देखते सरकार ने वहां के रागदूत को आज सब्मन किया था और उनसे एक्स्प्लिनेशन भी मांगा गया है नाराजगी भी हमारी व्यक्त किये हैं तो इस पर और कोई कारवाही कि अभी इस इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी अमिजी आप इतना दौर कर रहे हैं आप आज तीन अलग अलग प्रदेशों से यहां आएं उसके बाद आपने हमको इतना समय दिया कल भी मैंने सुना है कि तीन राजियों में जा रहे हैं इसको आप कैसे इस तरह का पनिशिंग शेडियूल कैसे मैनेज करते हैं और काफी म मेरी अफेरना कि सोर्ठ के साथ काम नहीं करता मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूं हाँ इससे किनुल अउन्द है तो वो उनका प्रॉब्लेम है मेरी पार्टी को जीताना मेरी पार्टी के लिए काम करना ये मेरा दाई तो है और मैं उसको बहुत अच्छे तरह के से करता हूँ अमिर जी आप हमारे संग जुड़े आपने हमारे सवालों का जवाब दिया पसाबर मतीत तक तक आप आए और यहां पे आपने हमसे बाक्चीत की उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद रहूं जी